Hello friends, very very good morning. Myself S K Yadav, मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले दिनों हमने पढ़ा था वर्ब के बारे में और ये भी बताया था कि वर्ब के कितने प्रकार होते हैं और हमने transitive verb और intransitive verb के बारे में पढ़ा, पढ़ा था। तो आज के टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि what is the difference between transitive verb और intransitive verb. इसके अलावा हम इंग्लिश स्पीकिंग कराएंगे जो काफ़ी लंबा होने वाला है, तो प्लीज़ स्टे विद अस। दो फ्रेंड आपस में बात करेंगे इंग्लिश कन्वर्सेशन के रूप में, तो आप लोग तैयार हैं? दोस्तों, अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों को शेयर कर देंगे, ठीक है। और साथ-साथ बेल आइकन पक्का दबाएं ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों शुरू करते हैं। What is the difference between transitive verb और intransitive verbe. दोस्तों, जब हम कोई सेंटेंस को देखते हैं तो उसको हम तीन पार्ट में बांटते हैं, जैसे सब्जेक्ट, वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। एक सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट भी होता है, वर्ब भी होता है और ऑब्जेक्ट भी होता है। इस तीनों के बिना सेंटेंस का कोई मायने उतना अच्छे तरीके से नहीं निकल पाता है। तो आज इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि transitive verb क्या है दोस्त और transitive verb को, को कैसे पहचानें। Transitive verb के बारे में तो मैंने बता दिया हूँ। Transitive verb और intransitive verb की जो सेंटेंस है, स्टूडेंट को बहुत परेशानी होती है कि transitive verb का सेंटेंस है या intransitive verb का सेंटेंस, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इसके इस वीडियो में। तो दोस्तों, जैसे transitive verb और intransitive verb, अभी देखिए subject plus verb plus object. तो एक सेंटेंस है राम एट मैंगो, राम ने आम खाया, तो राम एट मैंगो, तो इसमें क्या है, राम सब्जेक्ट हो गया, एट जो है ईट का सेकेंड फॉर्म है, ईट एट ईटन होता है, तो एट जो है सेकेंड फॉर्म है, और मैंगो क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। तो ये हो गया हमारा transitive verb, क्योंकि राम ने क्या खाया, आम खाया, तो आम क्या है, ऑब्जेक्ट। तो दोस्त जो भी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट दिखता है, आपका ऑब्जेक्ट आपको पता चलता है कि ये ऑब्जेक्ट है, तो आपको transitive verb हो गया, ठीक है। दूसरा है doctor cured a patient, doctor cured a patient.
तो इसमें क्या है, पेशेंट ऑब्जेक्ट है, डॉक्टर सब्जेक्ट है, क्योर्ड जो है वो वर्ब है, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया, transitive verb हो गया। दूसरा, he cross the road, he cross the road, तो इसमें उसने क्रॉस किया, किसको क्रॉस किया, रोड को। रोड क्या हो गया, ऑब्जेक्ट। तो ये हो गए transitive verb, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट डाला गया हुआ है। मदर कुक्ड फूड, मम्मी ने क्या बनाया, खाना बनाया। तो यहाँ कुक्ड जो है transitive verb है, इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, फूड। तो जिसमें आपको ये ध्यान में डाल लो, गांठ बांध लो मन में कि जिसमें ऑब्जेक्ट होगा वो transitive verb होगा। दूसरा intransitive verb क्या होगा, जिसमें ऑब्जेक्ट नहीं होगा। जैसे डॉक्टर क्योर्ड, डॉक्टर ने ठीक किया या इलाज किया, कोई मीनिंग नहीं लिखना ना किसका इलाज किया, तो डॉक्टर क्योर्ड ये हो गए intransitive verb. ही क्रॉस्ड, उसने क्रॉस किया, पार किया, क्या पार किया पता ही नहीं है, तो ये हो गए intransitive verb. Mother cooked, mummy ने पकाया, क्या पकाया पता नहीं है, तो ये हो गए intransitive verb. इसी प्रकार से कुछ व-, अलग वर्ड भी देखेंगे, जैसे स्नो फेल यस्टरडे, बर्फ पड़ी, कल बर्फ पड़ी, कहाँ पड़ी पता नहीं है, तो ये हो गए intransitive verb. We failed, हम लोग फेल हो गए, किस में फेल हो गए पता नहीं है, ये भी हो गया intransitive verb. She is sleeping, वह सो रही है, इसमें भी कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, देख सकते हैं आप, तो ये भी हो गया intransitive verb. She is writing, he work hard, वह मेहनत, वह मेहनती है या वह मेहनत करता है, लेकिन किसके ऊपर मेहनत करता है ये भी पता नहीं है, तो intransitive verb. शी एंजॉयड, उसने एंजॉय किया या उसने एंजॉय की, लेकिन किस चीज़ का एंजॉय की वो भी पता नहीं, तो ये क्या हो गया intransitive verb. दोस्तों अभी तक आपको पता चल गया होगा कि transitive verb और intransitive verb में क्या अंतर है, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा तो हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अब हम दो दोस्तों के बीच में इनका इंग्लिश कन्वर्सेशन कराएंगे और आपको बहुत मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों राम और Shyam both are friend, they are talking to each other. Ram, hello friend. Hello, good morning. Very very good morning. How are you? Ram, I am fine, thank you. And what about you? Shyam, I am also fine. How is uncle and aunty? Ram, they are fine. Shyam, what is going on?
Ram, nothing special. Shyam, what are you doing right now? Ram, I am writing a letter. Shyam, for whom? I am writing a letter to my father. Shyam, for which purpose? To Ram, actually I have no money. I have to buy some book and personal belongings. So I am writing a letter to my parents. Shyam, what is your planning to do in summer vacation? Ram, I have no any planning regarding summer vacations. Shyam, why? Ram, as you know, lockdown is going on. Going outside is more dangerous for us. Shyam, but government, uh, gave some relaxation in lockdown. Ram, my dear friend, life is very precious. I don't take any risk more because coronavirus is the disease which is totally different from other diseases. Shyam, how coronavirus is different from other diseases? Ram, coronavirus is the disease which is spread person to person like fire. If you will meet contaminated people, you will be also affected and infected. So what should we do? Ram, we should follow the government guidelines regarding coronavirus and take more precaution. Shyam, if we follow guideline of government, why precaution is required? Ram, as you know, precaution is better than cure. Precaution is the weapon from which we can save our life from coronavirus. Shyam, please tell me what precaution we should follow. Okay, listen carefully. First of all, we should always wear mask. Keep sanitizer in your pocket. Whenever you meet someone, you sanitize your hand. Always wash your hand with Dettol liquid or soap. If you feel you will contacted with any infected people, as soon as bath properly. Always drink warm water. Always inhale water vapor. Always maintain social distancing. When you feel it is very necessary to go outside, then go, otherwise stay at home.
When you return from outside, please remove your shoes outside from your house. Always keep shaving kits yourself. Don't go to saloon, spa, etc. My dear friend, these are the precaution we should must follow because precaution is better than cure. Um, thank you, my dear friend, for giving me such valuable knowledge regarding how to procure from coronavirus. I must follow all precaution and advice all the people of India as well as world. Must follow government guidelines. Precaution is also required for save our valuable life. Ram, thank, thanks a lot for spent precious time with me. I am feeling bored, lonely in lockdown. Shyam, thank you my friend. See you later. Ram, bye, take care, see you. Friend, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। एक तो इंग्लिश कन्वर्सेशन में अच्छा होगा आपके लिए कि आपकी फ्लुएंसी पावर बढ़ेगी। दूसरा, कोरोना के बारे में भी लोगों को आप जागृत कर सकते हैं कि what precaution should be required for us, है ना। तो प्लीज़ वीडियो को देखिए, अच्छा लगे तो दोस्तों को शेयर कीजिएगा। मेरा ये छोटा सा प्रयास है आप लोग अंग्रेजी सिखाने के लिए, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। अच्छा लगे तो दोस्तों को पक्का शेयर कीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।